कुल आद का यह देखो also about ह Sut steam का उपर पाच बाई तीनתे का बेड़ है वहाँ पर थीन आदमी सो सकते यह ओनिंग रूम है यहाँ पर तीन आदमे अराम से सो सकते गाडी में दो सकते हो यह ठोटल आट आदमी यह देखो कहा मैं मैंने यह camping setup लगाया है देखो यह कैशेपी डैम दिख रहे हैं आपको यहाँ पर मैंने यह सारा setup लगाया हुआ है आप भी आपको भी अगर कही camping के लिए जाना है तो आप मेरी गाड़ी लेकर जा सकते यहां फिर अपने गाड़ी पर यह टेंट लगा सकते हैं और आपको अगर यह टेंट चाहिए तो मैं दे सकता हूँ आपको मेरे पास टेंट है फिर दो यह एक आरीफायर घाड़ी के पिछे लगाने के लिए बिए करियए और फिर इसके हम क्याम्पिंग के लिए आगड़ी को लेकर जा सकते हैं अधर लप् seeimane अगर मार्णी धेखो यह troll in यहाँ पर जो हाफ आप यहाँ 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 पर मैंने हिच रिसीवर बनाया है यह देख फार है scoring करे कर सकते और इसमें 50 करके आप लोगि केम्पिंग का मट्रेल और सामान होता ना सारा जनरेटर बल्ब्स फिर अपना कीचन सेटप यह सारा लेके जाना होता ना तो यह कार्गो केरियर यह बड़ी काम की चीज है तो आप इसके कर सकते क्यांपिंग के लिए कुछ ने कोई ताला या फिर अच्छी जंगल की शांत ज इसे जगार मिल जाती है तो फिर क्यांपिंग बहुत ही आनन्दा ही हो जाती है यह देखो अब एकदम बड़ी असे और अभी मैं आपको इसका यह जो दिखा रहा हूं नहीं आपको अब यह जो टेंट में हम लोग आते हैं ना और यह सारा यह जो यह जो यह लाडर यह यह हो जाता है फोल्ड होके बिल्कुल चोटा सा हो जाता है यह देखो यह चारो तरफ से विंडो वहां उसको मस्किटों नेट भी है यह देख रहा है आप मस्किटों हाना कि मैंने उसको फोल्ड करके रखा है चारो तरफ से मस्किटों नेट लगे अंदर से मैं टेंट कि यहां से आप उपर के चांद तारे देख सकते रात को और यह जो ना यह चारो तर्फ से विंडो हर एक को मस्किटों कवर है और एक कवर है या फिर मोबाइल रखने के लिए यह पॉकेट से यहां पर आप पीलो अलो रखे पिर आप यह कर सकते यह देखो और यह जो मैंने तो इसी में भी यह जो दर्वाजे है यह फूरे दर्वाजे को मस्किटों नेट भी है यहां पे चैन है ना यह चैन खीलते का मस्किटों नेट लग जाता है फिर दर्वाजा लग जाता है फिर यह देखो अंदर से हरे को यह मस्किटों नेट है यह देखो यह मस्किटों न और यहां पर नीचे अभी मैंने कुछ बिचा है नहीं फिर यहां पर आप खाना वाना बना सकते या फिर यह रूम में खाना बना सकते या फिर तीन-चार आदमी हराम से सो सकते है रात को कोई टेंचन ने इसमें यह देखो बिलकुल ठंडी हवा न लगेगी और ना ठंडी बजेगी इस तरीके से यह अनिंग रूम है इस तरीके से अनिंग रूम है यह देखो यह तीन आदमी सो सकते उपर तीन आदमी सो सकते गाड़े में दोन आदमी सो सकते शाथ आट आदमी तो आराम से अड्रेस हो सकते इसमें यह देखो यह सेट अप है और यह देखो मैं आज यहां पर नासिक समय वीडियो बना रहा हूं नासिक में यहां पर एक कशब करके डैम है नासिक के बिल्कुल सिटी के बिल्कुल बगल में 12-15 किलमेटर भी यह डैम है कशब डैम में करके के कैम्पिंग के सई जगह है देखो नासिक में तो यह डैम की और कैम्पिंग प्लेशेस की भरमा रहे अच्छा फूड यहां मिल जाता है और कैम्पिंग के लिए टेंट के लिए एक रेडिमेट कुछ रिसॉर्ट भी बनाए हुई यहां पर यहां आपको टेंट में रह सकते है इसमें जो सारी स्वीधा है इदेखो मैंने मेरा नंबर लीचे दिया हुआ है या फिर अगर किसी को एक टेंट खरीदना है एक कैसा इंस्टॉल करना है लगाना है कहां से खरीदना है पता नहीं होता तो यह टेंट मेरे पास है बेचने के लिए और यह कार्गो क्यारियर और मोटरसाइकल कैरियर भी है और केम्पिंग के बहुत सारे गजट्स भी मेरे पास है अगर आपको केम्पिंग के लिए गाड़ी चाहिए तो गाड़ी भी मैं देशकता हूँ अच्छा मेरा नंबर आपको नोट करो नीचे और यह मेरा वीडियो आपने देखा इसके करो शेर करो और सब्सक्राइब करो थैंक यू थैंक्स अलॉट